मुझे तो कभी कभी शक्त लगता है कि कांग्रस से बीजेपी से मिली है बेरोज़गारी और महंगाई को कम करना है इस पार्लिमेंट में मैंने कई बार बताया है कि आप ऐसे इशूज पर फोकस कर रहे हो जो नान इशूज है हिंदुस्तान का इशू जमो कश्मीर का इशू बेकारी बेरोज़गारी खतम करना है इंडिलाइजिशन करना है बिजली पैदाव करना है अगर इंडिस्ट्रीज देनी हैं उसके लिए बिजली हो अगर जमो कश्मीर में कहेंगे हमने इतनी इंडिस्ट्रियां दी है और इतनी लाइं लेकिन ये गराट थोड़ी है पानी पर चलेगा अब पानी भी खतम हो गया उसके लिए बिजली चाहिए इसलिए अगर वो जोग भी हुकमत आए चाहे ए पार्टी की हो या बी पार्टी हो नेशनल उसके लिए सबसे बड़े मुद्दे हैं कॉंग्रिस को नसीहत देते गुलाम नवी यही नहीं रुके उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि मुझे तो कभी-कभी श्रक होता है कि कॉंग्रिस ही बीजेपी से मिली है उन्होंने और क्या-क्या कहा आईए आपको सुनाती है आप वो जाने उनका काम क्योंकि मुझे तो कभी कभी शक लगता है कि कांग्रस ही बीजेपी से मिली है क्योंकि तकरीमन दस साल से कई लीडर तकरीमन हम 30-35 लीडर थे 25 ने तो साइन ही किया था 23 ने ये लगे थे कि कांग्रस खतम हो रही है लीडरिशिप कुछ नहीं करती है चेंज नहीं होता है सिस्टम हमारा बलॉग डिस्टिक्सरीट प्रेजिडन्ड कमीटी नहीं है चेंज हो रही है कोई द्याथ में जाता नहीं है आफिस बेर बनाते हो और गर में रहते हैं कुछ चेंजज करो लिए कांग्रस लीडर शिप कुछ सुंती नहीं है बलकर जो तक कॉंग्रेस पार्टी में रहे, राजिस सभा का कारेकाल पूरा होने के बाद उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी, लेकिन चुनाव के समय उनका ये बयान यकिनन कॉंग्रेस के लिए एक आईना है